और आइए अब आगे बढ़ेंगे, बड़ी जानकारी आपको दे दिल्ली आईएएस कोचिंग हादसे से जुड़ी इस वक्त की बड़ी खबर। मामले में अब तक दो लोग गिरफ्तार हो चुके हैं, कोचिंग मालिक मालिक और coordinator को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। तो ये बड़ा अपडेट आप तक पहुंचा रहे हैं दिल्ली आईएएस कोचिंग हादसा, जिसमें अभी तक तीन छात्रों के मरने की खबर सामने आ चुकी है। अब इस मामले में बड़ा अपडेट ये है कि दो गिरफ्तारियां हो चुकी हैं, कोचिंग मालिक और coordinator को गिरफ्तार कर लिया गया है और उम्मीद है कि अब उनसे पूछताछ होगी। तो देखिए बड़ा हादसा, और कल यह हादसा सामने आया जिसमें तीन स्टूडेंट्स की जान चली गई। बेसमेंट में जहां पर लाइब्रेरी थी वहां पर कहा जा रहा है कि छात्र किताबें पढ़ने के लिए पहुंचे थे और अचानक से वहां पर पानी का फ्लो आता है और पानी इतना तेज था कि बारह फीट तक पानी भर जाता है। एक ही एंट्री एग्जिट गेट था और इसी वजह से जो बायोमेट्रिक था वो भी वहां पर बंद हो चुका था, दरवाजा जो था बाहर भी नहीं वो निकल पा रहे थे और ऐसे में तीन छात्रों की जान जा चुकी है। अब इस पूरे मामले पर ज्यादा जानकारी के साथ मेरे सहयोगी वरुण इस वक्त सीधे हमारे साथ कनेक्ट है। वरुण, अब इस मामले में बड़ा अपडेट ये है कि दो लोगों की गिरफ्तारी अब तक हो चुकी है, लेकिन क्या उनसे पूछताछ हुई है और क्योंकि एक आ, काफी घंटे इस हादसे को बीत चुके हैं, क्या कुछ और अपडेट हमारे पास सामने आ पाया अब तक? वरुण।
देखिए, बिल्कुल देर रात को ही जो इंस्टीट्यूट के मालिक और जो coordinator है उनको पुलिस ने हिरासत में ले लिया था। दिल्ली पुलिस के आला अधिकारियों ने कंफर्म किया है कि इन दोनों की गिरफ्तारी उन्होंने डाल दी है, क्योंकि इंस्टीट्यूट ये रन कर रहे थे, उनको जो coordinator था वो कोऑर्डिनेट कर रहा था, तो कहीं ना कहीं शुरुआती तौर पर इनकी जिम्मेदारी तो बनती है कि जो ये पूरा हादसा हुआ है कहीं ना कहीं जिम्मेदारी इनकी बनती है इसके अंदर। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि बेसमेंट के अंदर लाइब्रेरी किसने बनाने की इजाजत दी, क्योंकि अगर आप एफ I R की एन ओ सी भी देखेंगे तो उसके अंदर ये बात मेंशन है कि बेसमेंट को स्टोर के रूप में इस्तेमाल किया जाना था, लेकिन लाइब्रेरी वहां पर कैसे चल रही थी, क्यों मैनेजमेंट में मैनेजमेंट ने वहां पर लाइब्रेरी बनाई, ऐसे कई सवाल हैं। तो अधिकारियों का कहना है कि आने वाले समय में और जिन जिन लोगों की इसके अंदर रिस्पॉन्सिबिलिटी और अकाउंटेबिलिटी बनती है उनको भी गिरफ्तार किया जाएगा।
जी ठीक है, बहुत धन्यवाद आपका अपडेट्स पहुंचाने के लिए।
जी।
तो देखिए दिल्ली आईएएस कोचिंग हादसे से जुड़ा ये बड़ा अपडेट। अभी तक इस पूरे मामले को लेकर दो गिरफ्तारियां हो चुकी है। बड़ा सवाल, जिम्मेदार कौन? तीन छात्रों की ये जो मौत हुई है, लापरवाही किसकी, जिम्मेदारी किसकी? ये आप तस्वीर देख रहे हैं, हादसे के वक्त का ये वीडियो सामने आया है और इस वीडियो को देखकर आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि क्या परिस्थितियां वहां पर रही होंगी, कितना ज्यादा पानी, बारह फीट तक बताया जा रहा है कि पानी का फ्लो वहां पर हो चुका था और ये तकरीबन पांच से सात मिनट के अंदर इतना पानी यहां पर भर गया जिसके अंदर छात्र फंस गए।
मैं किसी तरह आया हूँ। निकालो यार। बैठ जा, बैठ जा, बैठ जा।
तो ये देख लीजिए तस्वीरें, और ये हैरान परेशान कर देने वाली तस्वीरें। कई सवाल अपने आप में खड़े होते हैं इस हादसे के वीडियो को देखने के बाद। ये दिल्ली का कोचिंग सेंटर जहां पर देश के अलग अलग कोने से लोग आते हैं आई ए एस बनने के लिए, सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन करने के लिए, लेकिन क्या उनका अंजाम हुआ आपने आज वो इस वीडियो के जरिए इन तस्वीरों में देखा।
ये किसी तरह आया हूं।
तो ये जो तस्वीरें सामने आई हैं ये वाकई परेशान कर देने वाली तस्वीरें हैं कि क्या वहां पर हालात उस वक्त बने होंगे जिन्हें आप इन तस्वीरों में साफ देख सकते हैं। लाइब्रेरी बनाई गई थी बेसमेंट के अंदर और वहां पर छात्र पुस्तकें पढ़ने के लिए, किताबें पढ़ने के लिए वहां पर गए थे और उसी वक्त बारिश की वजह से बताया जा रहा है कि बहुत तेज फ्लो के साथ पानी वहां पर आता है और लाइट क्योंकि नहीं थी इसलिए बायोमेट्रिक जो दरवाजा था वो भी नहीं खोल पा रहे थे, एग्जिट वहां से नहीं ले पा रहे थे और वहां पर जो कुर्सियां थी वहां पर खड़े हुए छात्र नजर आए। लेकिन किस तरीके से ये छात्र इस पानी के बहाव में डूबे और तीन छात्रों की जान चली गई, ये बहुत दुखद हादसा जिसकी तस्वीरें आप इस वक्त अपने टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं। अब इस पूरे मामले में अपडेट ये है कि दो लोगों की गिरफ्तारी हुई है, लेकिन इसकी जिम्मेदारी कौन लेगा, क्योंकि ये कोई पहली दफा नहीं है कि किसी कोचिंग सेंटर के मालिक की लापरवाही की वजह से या प्रशासन की लापरवाही की वजह से इस तरीके से बच्चों की जान गई हो। इससे पहले भी ऐसे हादसे सामने आ चुके हैं। अब ऐसे में सवाल ये उठता है कि आखिर इस तरीके के हादसे कब तक सामने आते रहेंगे, कब तक आम लोगों को इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। ये छात्र जो सिविल सर्विसेज की तैयारी करने के लिए अपना घर छोड़कर, अपना परिवार छोड़कर दिल्ली पहुंचे थे कि हम देश की सेवा करेंगे भविष्य में,